बहुत सारे लोगों ने ये डिमांड किया है, डॉक्टर साहब आप संतरा खा के भी दिखाइए sugar बढ़ता है या नहीं बढ़ता है। तो आज हम रिव्यू करेंगे दो संतरा खा के। दो संतरे जो है इसको मैंने छील के ऑलरेडी ले लिया है और ये 300 ग्राम के आसपास है, 296 ग्राम टू बी प्रिसाइज। तो 300 ग्राम मानते हैं, 300 ग्राम इसको हम लेंगे। 300 ग्राम दो संतरे से 300 ग्राम हुआ है, 296 ग्राम टू बी प्रिसाइज। तो इतना खा के हम देखेंगे कि हमारा sugar लेवल बढ़ता है या नहीं बढ़ता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghosh है, मैं एक डायबिटीज़ कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। स्वागत है आप सबका एक और फूड रिव्यू में। और आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं संतरे का। दो संतरा मैंने लिया है, उसको छील लिया है और उसको छीलने के बाद 296 ग्राम हुआ है, तो इसको हम 300 ग्राम मान के चलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार टाइम देखते हैं। अभी अभी जो टाइम हो रहा है बारह बज के तेईस मिनट, ठीक है, बारह बज के तेईस मिनट। और मैंने दो घंटा पहले ही अपना फर्स्ट मील ले लिया है। आज मैंने फर्स्ट मील में तीन अंडे का ऑमलेट और एक कप दूध वाली चाय, ये मेरा फर्स्ट मील था। एग्जैक्टली दो घंटा हो गया है, मैंने दस बीस को अपना फर्स्ट मील ख़त्म किया था। तो अभी बारह बज के तेईस मिनट हो रहा है, तो आप कह सकते हैं कि दो घंटा हो चुका है। और एक मैं अपनी ब्लड sugar लेवल लूँगा अभी, और ये मेरा पीपी ब्लड sugar होगा। तो सबसे पहले PP blood sugar level check करते हैं, देखते हैं कि आज का मेरा पीपी ब्लड sugar लेवल कितना है। तीन अंडे का ऑमलेट और एक कप दूध वाली चाय पीने के बाद, ठीक है। मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ, ना आयुर्वेदिक ना एलोपैथिक, ठीक है। और ये देखिए ग्लूकोमीटर बिल्कुल तैयार है, फटाफट से एक प्रिक कर लेते हैं। ओके, खून आ चुका है और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देखिए 144 है, ठीक है, 144 आज 140 से थोड़ा सा ज़्यादा है। आज मैंने तीन अंडे का ऑमलेट खाया था और एक कप दूध वाली चाय पिया था, तो मेरा पीपी जो है 144 है। अब काफ़ी लोग ये कह सकते हैं सर आपकी तो ये नॉर्मल रेंज में नहीं है। बिल्कुल ये 140 के रेंज में नहीं है, वो इसीलिए क्योंकि फ़िलहाल मेरे को इंसुलिन रेजिस्टेंस है और इंसुलिन रेजिस्टेंस को ठीक करने के लिए ही मैं ये सारा चीज़ कर रहा हूँ। लेकिन आप ये सवाल भी पूछ सकते हैं कि सर आपकी 144 क्यों आया है, आपने तो आज कार्बोहाइड्रेट खाया ही नहीं है। बिल्कुल नहीं खाया आज मैंने कार्बोहाइड्रेट, लेकिन आपका रीडिंग जो है सिर्फ और सिर्फ आज के मील के ऊपर वेरी नहीं करता है। यही चीज़ मैं आप लोग को बताना चाहता था। आपके रीडिंग जो है आपने 24 घंटे पहले क्या खाया उसके ऊपर भी कई बार निर्भर होता है। तो मैंने कल जो खाया था, कल संडे था और मैंने कार्ब लोडिंग करी थी कल, सैटरडे और संडे को मैं कार्ब लोड करता हूँ, इसका मतलब है कि मैं एक्सेस मात्रा में कार्बोहाइड्रेट खाता हूँ, ठीक है। ये कार्ब लोडिंग बोलते हैं, इस पे भी डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा। मैंने वैसे तो बहुत सारे वीडियोस में समझाया है कार्ब लोडिंग क्या है, लेकिन और डिटेल में आप लोग को समझाऊंगा कि कार्ब लोडिंग क्या होता है और क्यों करना ज़रूरी है और किसको करना है, किसके सुपरविजन में करना है। अपने से कार्ब लोडिंग कभी भी मत करिए, नहीं तो आपकी sugar लेवल बढ़ सकती है। तो मैं कार्ब लोडिंग करता हूँ सैटरडे और संडे, जहाँ पे मैं 200, 300, 400 ग्राम तक कई बार कार्बोहाइड्रेट खा लेता हूँ, ठीक है। और सैटरडे और संडे को मैंने एक्सेस कार्बोहाइड्रेट खाया और इसका नतीजा ये हो सकता है 144, लेकिन 144 भी रेंज में है, 180 के नीचे है, 70 से लेके 180 टाइम इन रेंज में है, तो कोई चिंता वाली कोई बात नहीं है। तो आज के पहले मील में मैंने प्रोटीन और फैट लिया है, कार्बोहाइड्रेट बहुत ही कम लिया है। तो ये जो मैं करने जा रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ आप भाइयों के लिए एक्सपेरिमेंट करने जा रहा हूँ। हालांकि मैं ये 300 ग्राम फ्रूट्स एक साथ तो नहीं खाता हूँ, ना ही रिकमेंड करता हूँ, ना ही diaafit diet में ये रिकमेंड करता हूँ। लेकिन diaafit diet अगर आप फॉलो करेंगे तो आप फ्रूट्स भी खा सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा फूड कॉम्बिनेशन के साथ खाना है, कार्बोहाइड्रेट के साथ आपको प्रोटीन भी लेना है और फैट भी लेना है। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए मैं ये कर रहा हूँ और मैं देखूंगा कि 300 ग्राम संतरा खाने के बाद मेरी sugar लेवल बढ़ता है या घटता है। 300 ग्राम जो फल है इसमें आपको तकरीबन तकरीबन 36 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, फैट और प्रोटीन इसमें ना के बराबर है। आपको 7-8 ग्राम के आसपास फाइबर मिल जाएगा। इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है 40 के आसपास है, 40 के आसपास है। तो ग्लाइसेमिक लोड आप कह सकते हैं इस पूरे प्लेट का 300 ग्राम संतरे का 14-15 के आसपास ग्लाइसेमिक लोड होगा, उतना ज़्यादा नहीं है, मीडियम रेंज में है, बट that's okay. तो फिलहाल मैं ये मील करूंगा 300 ग्राम संतरा खा के 2 घंटे बाद देखूंगा मेरा sugar लेवल बढ़ता है या घटता है। इसके पहले मैंने जो अभी चेक किया है मेरा पीपी रीडिंग था वो 144 आया। इसके बाद 2 घंटे बाद चेक करूंगा वो भी पीपी रीडिंग होगा, वो देखूंगा कितना आता है, बढ़ता है या घटता है संतरा खाने के बाद। तो सबसे पहले संतरा खाते हैं।
तो दोस्तों मैंने दो संतरा खा लिया है अभी, ठीक है। दो संतरा मैंने छील के लिया था, एग्जैक्टली उसका जो वेट था वो 296 ग्राम था। मैं 300 ग्राम मान के चल रहा हूँ। 100 ग्राम संतरे में आपको 12 ग्राम के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो 40 है। तो ग्लाइसेमिक लोड जो है वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे होगा वो कार्बोहाइड्रेट कंटेंट के ऊपर डिपेंड करता है। तो जितना कार्बोहाइड्रेट आप खाएंगे उसके ऊपर आपकी ग्लाइसेमिक लोड डिपेंड होता है, ठीक है। तो 300 ग्राम मैंने संतरा खा लिया है। फिलहाल टाइम देख लेते हैं, बारह बज के चौंतीस मिनट, ठीक है। तो दो बज के चौंतीस मिनट के आसपास मैं आप लोग से दोबारा से मिलूँगा और देखूँगा कि मेरा sugar लेवल संतरा खाने के बाद बढ़ता है या घटता है।
Two hours later.
तो दोस्तों दो घंटा हो चुका है मेरे को दो संतरा खाए हुए। दो संतरे को मैंने मेजर किया था, 300 ग्राम के आसपास था, ठीक है। तो 300 ग्राम संतरा मैंने आज खाया है और दो घंटा हो चुका है। एक बार आपको टाइम दिखा देते हैं। तो ये जो टाइम अभी आप देख रहे हैं दो बज के इकतीस मिनट, ठीक है। दो बज के इकतीस मिनट हो गया है अभी, दो घंटा हो गया है लगभग, ठीक है। तो अभी जो मैं अपनी sugar लेवल चेक करूँगा वो मेरा पीपी ब्लड sugar होगा, और उसके पहले भी मैंने चेक किया था वो भी मेरा पीपी sugar था, वो मेरा 144 आया था आज, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि इस बार ज़्यादा आता है, कम आता है या उतना ही आता है। तो अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया और अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर लीजिए, उससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है इस तरह के वीडियोस बनाने के लिए। स्ट्रिप हमने लगा लिया है, ग्लूकोमीटर बिल्कुल रेडी है और फटाफट से एक प्रिक करते हैं। सुबह मैंने लेफ्ट हैंड से प्रिक किया था, अब राइट हैंड से प्रिक करूँगा, ठीक है। ये खून आ चुका है और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देखिए इस बार मेरा पीपी जो है 117 आया है। तो सबसे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है, जब भी आप फ्रूट खाते हैं तो फ्रूट खा के यूजुअली आपकी sugar लेवल जो है बढ़ता नहीं है, 117 है, क्योंकि फ्रूट्स में फाइबर होता है, फ्रुक्टोज होता है, वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होने में समय लगता है। सबसे पहली बात यह है। और दूसरी बात यह है कि इस बार मैंने फ्रूट जो है सेकंड मील में लिया था, फर्स्ट मील में नहीं लिया था। फर्स्ट मील में मैंने अंडा खाया था और तीन अंडे में आपको 18 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा, आपको 15 ग्राम के आसपास फैट मिलेगा। तो जो फैट और प्रोटीन मैंने खाया था उसको डाइजेस्ट होने में भी समय लगता है, ठीक है, उसको डाइजेस्ट होने में समय लगता है। और इसीलिए आप देखेंगे कि मेरी अभी की sugar लेवल जो है 117 आया है। तो 300 ग्राम संतरा खाने के बाद sugar लेवल कम आया है। उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। पहला कारण है कि इसमें फ्रुक्टोज होता है, और हम जो चेक कर रहे हैं ग्लूकोज चेक कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो काफ़ी कम है, तो ग्लाइसेमिक लोड उतना ज़्यादा नहीं है। और तीसरा पॉइंट जो है वो है कि मैंने पहले जो खाया था वो प्रोटीन खाया था और फैट खाया था, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जब कंबाइन करके हम देखते हैं तो ये सारा चीज़ रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपके sugar लेवल को, ना कि सिर्फ एक मील खाने से, ठीक है। 117 आया है। तो जो मेरा अंडा खाने के बाद जो पीपी था वो ज़्यादा इसलिए आया क्योंकि उसमें कार्बोहाइड्रेट भी नहीं था, फिर भी थोड़ा सा ज़्यादा आया। वो इसलिए क्योंकि मैंने पिछले रात को काफ़ी हाई कार्ब लिया था, उसकी वजह से इम्पैक्ट हुआ है। और इस बार हाई कार्ब लेके, मतलब 36 ग्राम कार्बोहाइड्रेट लेके और प्रोटीन और फैट नहीं लेके, फिर भी मेरा sugar लेवल जो है 117 आया है, क्योंकि मैंने इसके पहले मील में कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल नहीं खाया था, ठीक है। तो आपने 24 घंटे में क्या खाया उसके ऊपर भी डिपेंड रहता है कि आपकी sugar लेवल क्या आएगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जब तक आप वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो लोगों को सही इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। और फ्रूट्स आप लोग को खाना चाहिए, कितना खाना है, कब खाना है, कैसे खाना है, वो आपको diaafit diet को फॉलो करके ही लेना पड़ेगा। diaafit diet क्या है? diaafit diet कुछ भी नहीं है, ये एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, एक कैलकुलेशन है, जिसको मैंने अपने साढ़े पाँच साल के एक्सपीरियंस में डेवलप किया है। इसमें आपको 26% या उसके नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है, 1.5 ग्राम से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है, और जो रिमेनिंग कैलोरीज है आपके टीडीई का वो आपको लेना है हेल्दी फैट से। तो ये जो भी मैंने खाया है अभी 36 ग्राम जो कार्बोहाइड्रेट मैंने फल से अभी लिया है, तो ये भी मेरे diaafit diet के अंदर ही है, क्योंकि diaafit diet के अंदर से मेरी जो कैलकुलेशन हो सकती है वो है तकरीबन 130-140 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो 140 ग्राम कार्बोहाइड्रेट के आसपास मुझे डेली बेसिस पे रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। तो 140 के नीचे मैं अगर रख पाता हूँ तो मेरी sugar लेवल नहीं बढ़ेगा। और 36 ग्राम मैंने आज फल से लिया है और बाकी चीज़ जो रोटी और चावल से मैं लूँगा, और 140 ग्राम के नीचे अपनी sugar लेवल, अपनी कार्बोहाइड्रेट को रखने की कोशिश करूँगा। तो diaafit diet अगर आप फॉलो करेंगे तो आप 300-400 ग्राम फल भी खा सकते हैं, बशर्ते आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो 26% के नीचे हो, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो संतरा खाने से घबराते हैं, फल खाने से घबराते हैं। तो आप फल भी खा सकते हैं अगर आपको डायबिटीज़ है और फिर भी आपकी sugar लेवल नहीं बढ़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दो बज के चौंतीस मिनट के आसपास में तो दो बज के चौंतीस मिनट के आसपास में।
गजब बेइज्जती है।